नमस्कार दोस्तों दुनिया वालों ने तो बहुत कोशिस की हमें रुलाने की मगर स्री कृष्ण ने सिम्यदारी उठा रखी है हमें हसाने की नमस्कार दोस्तों रादे रादे स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल के भी रासी फल में आज हम बात करने जा रहे हैं कुमबर आसी वालों की कुमबर आसी वालों का साथ मार्च दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय किन-किन चीजों से सावधान रना होगा और कुमबरासी वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन सी खुसकबरिया मिलने वाली है तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुमबरासी वालों का पारिवरिक जीवन कैसा रहीगा उनका बिजनेस वेपार कैसा चलीगा उनका प्रेम संबंद कैसा रहीगा और साती सात उनका स्वास्त कैसा रहीगा तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपून रासी फल बताएंगे अगर दोस्तो आपकी भी कुम्बरासी है तो इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तो आज मंगलवार है बजरंगबली महराज का दिन है दोस्तो कॉमेंट में जैस्रीराम जरूर लिखना दोस्तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बरा है तो चैनल को सस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आल पर सिलेक्ट करें अब बात करते हैं दोस्तो आज के पंचांग की आज का पंचांग है साथ मार्च दोहजार तेईस दिन मंगलवार आज की तीथिय पूर्नीमा आज का नचतर है पुर्वफाल गुली नचतर है पच्चल रहा है सुकले पच दोस्तो आज सुर्य देव दाए होंगे सुवह छे बचके 41 मिनट पे सुर्य देव अस्त्थ होंगे साम 6 बचके 24 मिनट पे दोस्तो, आज का सुब समय है, सुभे 10 बच के 35 मिनट से, सुभे 11 बच के 16 मिनट तक रहेगा अगर दोस्तो, कोई सुब काम करना है, तो इसी समय करें, आपके लिए सुब रहेगा और साथ ही साथ आज का असुप समय है दोपहर बारे बच के 32 मिनट से दोपहर दो बच के 3 मिनट तर दोस्तों आज आपका लखी नंबर है 9 और लखी कलर है नीला अब बात करते हैं दोस्तों आज के चानक नीती ग्यान के बारे में चानक जी कहते हैं ऐसे पुरुशु के पास दोड़ी चली आती हैं महिलाई जी हाँ दोस्तों कोई भी जितना सम्मान किसी और को देता है वो उतना ही सम्मान पाने का अधिकार ही होता है ऐसे में सम्मान देने से महिलाई भी पुरुषों की तरफ आक्रिशित होती है अगर कोई पुरुष इस तरी के रहस्य को जान कर भी उसे किसी के सामने व्यक्ति ना करे तो ऐसे में ऐसे पुरुष बहतर कहलाते है पावंदी किसी को पसंद नहीं चाहिवा महिला हो या पुरुष ऐसे में अगर कोई पुरुष किसी महिला पर कोई पावंदी ना लगाए उसे अपने तरीके से सिंदेगी जीने की आजादी दे तो ऐसे पुरुषों के प्रती इस्तिलियों का आक्रशन बढ़ जाता है तो दोस्तो आज का चानक निति ग्यान आपको पसंद आया हो और कुछ नया सीखने को मिला हो तो एक लाइक जरूर कर दिना अब बात करते हैं दोस्तो आज के कुम्बरासी फल के बारें कैसा रहीगा आपका आज का दिन आई जानता है तो दोस्तो बच्चे आपकी साम को खुसी की चमक लाएंगे ठकाओ और उबाओ दिन को अलविदा कहने के लिए एक बढ़िया डिनर की योजना बनाएं उनका साथ आपके सरीर में फिर से उर्जा भर देगा दोस्तो आज बिना किसी की मदद के ही आप धन कमा पाने में शक्चम होंगे आपको आश्चर में डालते हुए आपके बचाओं में आपका भाई आगे आएगा आपको एक दूसरे की खुशी के लिए आपसी सहयोग और साथ में मिलकर काम करने की आविशक्त है याद रखें कि सहयोग जीवन का केंद्र भिन्तु है सावधान रहें क्योंकि प्यार में पढ़ना आज के दिन आपके लिए दूसरी कटनाया खड़ी कर सकता है आज लोग आपकी वहाँ प्रसंसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते थे जीवन साथी के किसी आचानक काम की वज़े से आपकी योजनाएं बिगर सकती है लेकिन फिर आपको महसूस होगा कि जो होता है अच्छे के लिए होता है अपनी रचना धर्मीता को नया आयाम देने के लिए अच्छा दिन है दोस्तों कुछ ऐसे विचार आ सकते हैं जो वाकई जबर्दस और सिजनात मखो साथी आपको बताएं सितारों का साथ मिलेगा आज जिस काम में हाट डालेंगे वाकाम सुचार रूप से संपन्न हो जाएगा इससे आपका आत्मे विश्वास पढ़ेगा एवं विध्यारती वर्ग को अपने किसी प्रोजेक्ट में उसी सफलता हासिल होगी वी ते कारियों में हिसाब किताब करते समय सतरक रहे किसी प्रकार की गलत फैमी हो सकती आज कहीं निवेस ना करे तो बहतर रहेगा किसी भी दस्तावेज या पेपर सम्मंधी कारे में हस्थाचर करने से पहले अच्छी तरह जाच परताल अवश्य कर ले कारोबार में मैनुफ्यक्चरिंग में बहुत सावधानी रखने की आविश रकता है सियर और स्टॉक मार्केट में निवेस ना करें तो अच्छा रहेगा ब्यवाहिक संबंधों में मधूरता रहेगी तथा घर में नजदी की रिष्टेदार की आने से चहल पहल और खुशी भरा वातावरणा बना रहेगा साथ ही आपको बताएं दोस्तों अचानक तूटा रिष्टा आपको परिशान कर सकता है लेकिन याद रखें जो भी होता है अच्छे के लिए होता है इस बीज जब अर्दस्ती खीचा जा रहा हा रिष्टा अधिक समय तक नहीं रहता अगर आप सिंगल है तो इस समय का मजा खुल कर ले और अगर बिभा के चुक है तो अभी थोड़ा इंतिजार करें आपके लिए खुसकबरी है यब हम आपके अकेले रहने के दिन अब जा चुके है और आप प्यार के मधुर छणों का मजा लेंगे आपका रोमांटिक फ्रंट प्रेम और उस्सा से भरा हुआ है साथ ही आपको बताएं दोस्तो आज आपके सब कामों और विचारों में एकागरता और सांती रही आप किसी विवाद से प्रभावित नहीं होंगे दरसल कारस्थल पर भी ऐसी इस्तिती बन सकती है कि आपको सांती दूद बनना पड़े अब बात करते हैं दोस्तो आपके लव लाइप की आपका प्रेम जीवन कैसा रहीगा आई ये जानते हैं तो दोस्तो आज आप अतीद के किसी ऐसे व्यक्ति के साथ मुलाकात करेंगे जिसका आपके साथ एक करीबी रिस्ता रहा है इस मुलाकात की वज़े से आप अपने मौजुदा संबंधों की गती सीलता को बढ़ा सकते हैं या इसका स्वरुप पूरी तरह से बदल सकते हैं या पुराने रिस्ते का नवीनी करन करके एक नई सुरुवात को चिन्हेद कर सकते हैं आप अपने भावनाओं पर ध्यान दे उसे छुपाएं नहीं और इस तरह से आप एक बहतर दिन को जी पाएंगे आप बात करें दोस्तों आपके आज के व्यपार और कैरियर की तो दोस्तों कुछ समय से अपने कारेले में आप काफी अच्छा कारे करकर हैं और ये खुबी आज आपको अपने मालिक की नजरों में काफी उपर उठाएगी पद उन्नती भी आपका इंतिजार कर रही है परंतु दोस्तों आपके सहकर्मियों की द्वेश इवं जलन आपका मन खराप कर सकती है ये आपके लिए एक मुश्किल चिनौती की तरह है और आपको इस बात का ध्यान रखना है ये चीज आपके मन और मस्तिस्ट पर बुरा प्रभाव ना डाले तो दोस्तों ये था अचका कुम्ब रासी का रासी फ़ल रोज की कुम्ब रासी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर सिलट करें आपका दिन सुभो नमस्ते दोस्तों राधिकिश्ना